40 साल के वेक्ति की सर्फदंश से हुई मौत परिवार में मचा कोहराम अरजपुर से इस वक्की खास खबर MP News Live के लिए शेंशा केप की खास रिपोर्ट जोसा प्रंगाट अंतरकात अरजपुर पंशिम वंचायत वाट संख्या आठ के चंसुरी टोला में मौत की पैचान रामलाल मंडन के पुत्र अरुन मंडल की रुप में की गई है मौत अपने नीजी काम को लेकर घर में कुछ सामान ढून रहा था तबी विशेले साप ने ड्रम के अंदर से निकल कर उसे डस लिया साप के डस्ते ही मौत अपने परिवाय वालों को चिला कर इखटा किया लेकिन देखते ही देखते ही मौत की हालत गंबीर हो गई इससे फॉरण चोसा के सामुदाएक अस्पताल के इंद्र लाए गया डॉक्टर ने उसे मृत घोशित कर दिया चोसा थाना देश मुम्ताज अंसारी ने बताया कि शव को ठाने लाया गया है जहां परिजनों को उचित मौफजा देने को लेकर बात कही गई है फिलाल शव को पोस्माटम के लिए मधे पुरा भेजा जा रहा है सर्फदंश के समन में चोसा अंचला अधिकारी ने भी बताया कि साप काटने पर सरकारी मौफजे का प्रावधान है फिलाल परिजनों द्वारा आवेदन नहीं मिला है आवेदन मिलते ही मौफजा देने की प्रकिरिया की जाएगी उमर कितना हो रहा है इसका उमर 40 साल साब रीपकर के लाया है सेख